Hello everyone, this is Shireen and I welcome to my channel study Edushino. आज भी मैं आपके सामने पर्यावरण के बहुत ही शानदार क्वेश्चन लेके आई हूँ। तो चलिए आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व की 25 परसेंट भूमि को आच्छादित करने वाला सबसे बड़ा वन कौन सा है? आपको बताना वे कौन से वन है जो विश्व की 25 परसेंट भूमि को आच्छादित किए हुए हैं या घेरे हुए हैं। तो आपके ऑप्शन है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, मानसून वन या साइबेरिया का टैगा वन या यूरोप के शीतोष्णकटिबंधीय वन। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, साइबेरिया के टैगा वन। ठीक है, ये जो है पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ये आपके कहाँ स्थित है? उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। ठीक है, और ये आपके 50 डिग्री से पैंसठ डिग्री अक्षांश अक्षांश रेखा के मध्य पाए जाते हैं। ठीक है, तो आप याद रखिएगा कि आप मतलब कौन से वन भूमि की 25 परसेंट भूमि को घेरे हुए हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा साइबेरिया का टैगा वन, जो कि उत्तरी गोलार्ध में पाए जाते हैं और जो कि 50 से पैंसठ डिग्री अक्षांश रेखा के मध्य में स्थित हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपको बताना है एस्किमो अपने घर इग्लू का निर्माण बर्फ से करते हैं, इसका कारण क्या है? ठीक है, आपके ऑप्शन है बर्फ ठंडी और हवा, बर्फ ठंडी हवा और पानी को अंदर नहीं आने देता है, बर्फ की दीवारों के बीच मौजूद हवा अंदर की गर्मी को बाहर जाने से रोकती है, या बर्फ मुफ्त में मिलती है, अन्य सामग्री की कीमत अधिक होगी। और आपका फोर्थ ऑप्शन है ध्रुवीय क्षेत्रों में केवल बर्फ ही उपलब्ध है। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए जो आपके एस्किमो है ये क्या है, एक जनजाति है। ठीक है, जनजाति है। और ये ये कहाँ पाई जाती है? ये आपकी पाई जाती है कनाडा, ग्रीनलैंड, ग्रीनलैंड के टुंड्रा प्रदेशों में पाई जाती है। ठीक है, और ये अपने जो घर बनाती है वो बर्फ़ से बनाती है और बर्फ़ से बने घरों को क्या बोलते हैं? इग्लू बोलते हैं। ठीक है, तो आपको बताना है कि ये अपने घर बर्फ़ से क्यों बनाते हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड वाला, बर्फ़ की दीवारों के बीच मौजूद हवा अंदर की गर्मी को बाहर जाने से रोकती है। देखिए, जो इनके घर बर्फ़ से बने होते हैं तो बर्फ़ के दीवारों के बीच जो हवा मौजूद होती है वो क्या करती है, अंदर की गर्मी को बाहर जाने से रोकती है। ठीक है, जिससे क्या होता है, अंदर का तापमान अधिक रहता है और वह वहाँ आसान, वहाँ रह मतलब रहना आसान हो जाता है, क्योंकि वहाँ आप जानते हैं बहुत ही ठंड, मतलब बहुत ही टेम्परेचर वहाँ का निम्न रहता है, लो रहता है, तो वहाँ पे इतनी ठंड होती है कि ऐसे रहना आसान है। इसलिए वो अपने घरों का निर्माण बर्फ़ से करते हैं और बर्फ़ की जो है दीवारों के बीच जो मौजूद हवा होती है वो अंदर की गर्मी को बाहर जाने से रोकती है। ठीक है, और, और वहाँ रहना आसान हो जाता है। ठीक, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है टूटता तारा है यानी उल्का है। देखिए आपका ऑप्शन है उल्काभ जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेते हैं। सेकंड ऑप्शन आपका एक समान गति से चलने वाला तारा है या एक चमकता पिंड जो वायुमंडल में एक समान गति से चलता है। और फोर्थ ऑप्शन है एक तारा जिसके एक सिरे पर पूंछ होती है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला, उल्काभ जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेते हैं। देखिए जो टूटता तारा हम लोग बोलते हैं वो कोई तारा नहीं टूटता है, वो क्या है आपका उल्का पिंड होते हैं, जो कि ये जो हमारे उल्का पिंड है वो क्या है, धूल व गैस के बने होते हैं, ठीक है, धूल व गैस के बने होते हैं। और ये जब पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं तो घर्षण के कारण क्या है, इसमें आग लग जाती है। तो इस, इसे ही क्या बोलते हैं, उल्का पिंड बोलते हैं। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट वाला हो जाएगा, उल्काभ जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है सत्यार्थ प्रकाश के लेखक का नाम। आपको बताना जो सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक है उसके लेखक कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद या राजा राम मोहन राय या मदन मोहन मालवीय। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती, ठीक है। तो आपसे पूछे सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन है, तो दयानंद सरस्वती। और अगर आपसे पूछ लेते हैं कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी, तो आर्य समाज की स्थापना भी दयानंद सरस्वती जी ने की थी, ठीक है। और किस सन में की थी, इन्होंने 1875 में किया था। और अगर आपसे पूछ लेते हैं कि दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था, मूल नाम क्या था, तो इनका मूल नाम था मूल शंकर, ठीक है। तो आप ये भी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आपका है निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, आपको मिलाना है, ठीक है। ये आपकी कला दे रखी है, ये संबंधित राज्य दे रखे है, आपको बताना है कौन सी कला किस राज्य की है। कलमकारी आंध्र प्रदेश, पिथौरा मध्य प्रदेश, वर्ली महाराष्ट्र और मधुबनी बिहार, ठीक है। तो ये मधुबनी बिहार, तो ये तो आपके ऑलरेडी मिले हुए ही दिए हैं, मतलब इसमें कलमकारी आपकी आंध्र प्रदेश की है, पिथौरा मध्य प्रदेश की है और वर्ली महाराष्ट्र की, मधुबनी बिहार, यानी कि सही दे रखा हुआ है। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, देखिए फर्स्ट लाइन से दे रखे हैं सारे, one first second third fourth, तो जहाँ पे फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ होगा वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आपका कौन सा सेकंड वाला राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका है उत्तर प्रदेश के मुख्य मुख्यमंत्री पद पर पहुंचने के लिए किसी व्यक्ति की आयु क्या होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको मुख्य, आपको चाहे कहीं का भी मुख्यमंत्री बनना हो, चाहे उत्तर प्रदेश का हो चाहे किसी और राज्य का हो, तो आपको मुख्यमंत्री सॉरी मुख्यमंत्री बनने के लिए आपकी एज 25 वर्ष होनी चाहिए, ठीक। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड वाला हो जाएगा। और अगर आपसे पूछ लेते कि पीएम बनने के लिए कितनी एज होनी चाहिए, तो पीएम बनने के लिए भी 25 वर्ष होनी चाहिए। और अगर आपसे पूछ लेते कि राष्ट्रपति बनने के लिए, अगर हमें राष्ट्रपति बनना है तो आप हमारी एज कितनी होनी चाहिए? पैंतीस वर्ष, ठीक है। और अगर आपसे राज्यसभा का सदस्य बनना है, वो राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आपकी एज तीस वर्ष होनी चाहिए और लोकसभा का सदस्य बनने के लिए आपकी एज पच्चीस होनी चाहिए, ठीक है। तो याद रखिएगा, सीएम बनने के लिए कि पच्चीस वर्ष होनी चाहिए और पीएम बनने के लिए पच्चीस, राष्ट्रपति बनने के लिए पैंतीस और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए तीस और लोकसभा का सदस्य बनने के लिए पच्चीस। नेक्स्ट हमारा है, जब पादप विविधता को प्राकृतिक आवास से दूर संरक्षित किया जाता है तो संरक्षण को कहते हैं। आपको ये बताएं, जब पादप विविधता को हम उसके प्राकृतिक आवास से दूर, दूर रखते हैं तो उस संरक्षण को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है स्थान रहित, परिस्थाने या जीवे या पात्रे। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड वाला, परिस्थाने, ठीक है। जब हम किसी भी पादप विविधता को उसके मतलब प्राकृतिक आवास, जो उसका मेन उसका आवास है, ठीक है, उससे अगर दूर उसको संरक्षित करते हैं तो उसको बोलते हैं परास्थाने। जैसे कि आपके हो जाएगा वानस्पतिक उद्यान, उद्यान और चिड़ियाघर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ बानवे में पर्यावरण संरक्षण से संबंधित प्रथम पृथ्वी सम्मेलन किस शहर, किस शहर में हुआ था? आपको बताना है जो पर्यावरण से संबंधित जो सम्मेलन किया गया था, पृथ्वी सम्मेलन, सम्मेलन किया गया था, वो पहला सम्मेलन कहाँ किया गया था? ठीक है, आपको बताना है पृथ्वी सम्मेलन का जो प्रथम सम्मेलन कहाँ किया गया था। तो आपके ऑप्शन है कोपेनहेगन या रियो डी जेनेरियो या वॉशिंगटन या स्टॉकहोम। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रियो, रियो डी जेनेरियो, ठीक है, सेकंड वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी का जो पृथ्वी सम्मेलन, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन जो हुआ तो आपका होता है रियो डी जेनेरियो में, और ये आपका पड़ता है कहाँ है? ब्राज़ील में पड़ता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है, ठीक है, कौन सा सही सुमेलित नहीं। तो राजी, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? हाथी के लिए। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हंगुल के लिए, मानस राष्ट्रीय उद्यान हाथी के लिए या दुधवा राष्ट्रीय उद्यान बाघ के लिए। आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो आपका सेकंड वाला सही सुमेलित नहीं है, क्योंकि आपका जो पेरियार राष्ट्रीय उद्यान है वो हंगुल के लिए प्रसिद्ध नहीं है, वो हाथी के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, हाथी के लिए प्रसिद्ध है, हंगुल के लिए नहीं। और अगर आपसे पूछ लेते कि पेरियार राष्ट्रीय उद्यान पड़ता कहाँ है, तो ये आपका पड़ता है केरल में, ठीक है, केरल में इडुक्की एक जिला है वहाँ पड़ता है, ठीक है, इडुक्की जिले में पड़ता है, लिख देते हैं इडुक्की जिले में पड़ता है।
ठीक, और अगर आपसे पूछ लेते हैं कि राजाजी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पड़ता है, तो ये आपका पड़ता है उत्तराखंड में। ठीक है, पेरियाल तो आपको बता दिया केरल में पड़ता है। और आपसे अगर पूछ लेते हैं कि मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पड़ता है, तो ये आपका पड़ता है असम में। और आपका दुधवा राष्ट्रीय उद्यान पड़ता है उत्तर प्रदेश में। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जब ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर बढ़ते हैं तब जैव विविधता बढ़ती है, घटती है, स्थिर रहती है या इनमें से कोई नहीं। आपको बताना जब हम ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर आते हैं तो जैव विविधता बढ़ती है, घटती है या स्थिर रहती है। तो, तो जैव विविधता क्या है, बढ़ती है। तो आपका राइट आंसर कौन सा कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट वाला। ठीक, जब हम भूमध्य रेखा ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर आते हैं तो जैव विविधता क्या बढ़ती है, क्योंकि हमारी भूमध्य रेखा यानी कि विषुवत रेखा ये बोले या भूमध्य रेखा बोले तो क्या है, भूमध्य रेखा पर जो है जैव विविधता सबसे सबसे ज़्यादा पाई जाती है। ठीक है, याद रखिएगा भूमध्य रेखा पर सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। नेक्स्ट आपका है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है। आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित है। जैव विविधता का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जैव विविधता का प्रयोग रॉबर्ट जैकिंग ने या इकोसिस्टम का एजी टांसले ने, इकोलॉजी का अर्नेस्ट हैकल ने या सभी सही हैं। तो आपको बताना है कि सारे सही हैं या सारे सही नहीं हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा फोर वाला, क्योंकि ये सारे सही हैं, क्योंकि जैव विविधता का जैव विविधता का शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम रॉबर्ट जैकिंग ने किया था। इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सबसे पहले एजी टांसले ने किया था और इकोलॉजी का अर्नेस्ट हैकल ने किया था। इसलिए आपके सारे आंसर राइट हो जाएंगे, तो इसलिए आपका आंसर फोर वाला आएगा, सभी सही हैं। नेक्स्ट आपका है, किस देश में संरक्षित क्षेत्रों का सर्वोत्तम तंत्र है? चीन में, कोस्टारिका में, यूएसए में या स्विट्जरलैंड में? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता है। आपको बताना है कि प्राथमिक उपभोक्ता मतलब वो मांसाहारी होते हैं, सर्वाहारी होते हैं या शाकाहारी होते हैं या डेट्रीटिवोर होते हैं। ठीक है, तो हमारे जो प्राथमिक उपभोक्ता में आते हैं वो कैसे होते हैं, वो शाकाहारी शाकाहारी होते हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। ठीक है, जैव समुदाय के प्राथमिक उपभोक्ता में शाकाहारी आते हैं और द्वितीयक उपभोक्ता में आते हैं, द्वितीयक में आते हैं मांसाहारी और तृतीयक में आते हैं प्राथमिक उपभोक्ता और द्वितीय उपभोक्ता दोनों, प्राथमिक और द्वितीयक दोनों, ठीक है, ये दोनों इसमें आते हैं तृतीय में, ठीक है, यानी कि तृतीयक उपभोक्ता में मांसाहारी भी आते हैं, मांसाहारी आते हैं, ठीक है, और हमारे तृतीय उपभोक्ता का ही क्या मनुष्य भी किसमें आता है, तृतीयक उपभोक्ता में, ठीक है। तो याद रखिएगा, प्राथमिक उपभोक्ता में शाकाहारी, द्वितीयक में मांसाहारी और तृतीयक में प्रथम उपभोक्ता और द्वितीय उपभोक्ता दोनों, ठीक है। और मनुष्य भी हमारा क्या है, जो है तृतीय उपभोक्ता में ही आता है, क्योंकि वो सर्वभक्षी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अन्य मृत जंतुओं पर निर्वाह करने वाले प्राणी को कहते हैं। आपको बताना है कि जो मृत जंतु हैं उन, उन, उनको, उनको जो अपना भोजन बनाते हैं, ठीक, उनसे जो अपना भोजन करते हैं उन प्राणियों को क्या कहते हैं? पैरासाइट, डिकम्पोजर, स्केवेंजर या ओमनीवोरा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, स्केवेंजर बोलते हैं, ठीक है। जो मृत जंतुओं से अपना भोजन प्राप्त करते हैं या उन निर्वाह करते हैं तो उन प्राणियों को स्केवेंजर बोलते हैं। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? आपको बताना है वन्य जीव संरक्षण जो अधिनियम है वो भारत में कब पारित किया गया? तो वर्ष 1970 में, वर्ष 1971 में, वर्ष 1972 में या वर्ष 1973 में। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, 1972 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन है आपका, मेट्रोपॉलिटन नगरों में प्रदूषण का प्रमुख स्रोत है। ठीक है, आपको बताना है कि जो मेट्रोपॉलिटन नगर है उसमें प्रदूषण के प्रमुख स्रोत कौन-कौन से हैं, मतलब किस वजह से वहाँ पे ज़्यादा प्रदूषण है। तो सबसे पहले तो ये आपको पता है जो मेट्रोपॉलिटन नगर होते हैं वहाँ पे वाहनों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, आपके ऑप्शन है रेडियोधर्मी पादप, स्वतः चलित वाहन या उद्योग या कीटनाशक। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड वाला, स्वतः चलित वाहन। इनकी वजह से वहाँ पे प्रदूषण बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि इन वाहनों से बहुत सी ऐसी गैसें निकलती हैं जो प्रदूषण फैलाती हैं, जैसे कि आपकी हो जाएगी कार्बन डाइऑक्साइड CO2, ठीक है, और आपकी हो जाएगी CO यानी कार्बन मोनोऑक्साइड, इसको लिख दें कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक, CO2 आपकी आ जाएगी कार्बन मोनोऑक्साइड, मोनोऑक्साइड आपकी है पीबी भी है, क्योंकि उन वाहनों से पीबी भी निकलता है, मतलब कि सीसा। और गैस है एक एच जी जो क्या है पारा है, और आपकी हो जाएगी H two S hydrogen sulphide. ये सब के प्रदूषण फैलाती हैं।
हाइड्रोजन सल्फाइड, ठीक है। याद रखिएगा, आपको ऐसे भी दे सकते हैं C O two, C O, P B, H G, H two, H two S, ठीक है। तो आपको सी ओ टू क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, सी ओ क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड, पी बी आपका सीसा होता है, एच जी पारा और H two S hydrogen, hydrogen sulphide, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है peroxy acetyl, peroxy acetyl nitrate क्या है? ये एसिडिक डाई है, पादप हार्मोन है, गौण प्रदूषक है या विटामिन है? तो आपका राइट आंसर है थर्ड वाला, जो आपका पेरोक्सी एसिटिल है, एसिटिल नाइट्रेट है, वो आपका क्या गौण प्रदूषक है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपको बताना है कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। आपको बताना है मतलब ग्लोबल वार्मिंग बोले या वैश्विक भूतापन बोले, मतलब किस किस वजह से पृथ्वी का तापन बढ़ रहा है, ताप बढ़ रहा है, तो उसके लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है? तो आपके ऑप्शन है नाइट्रोजन, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड या सल्फर डाइऑक्साइड। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। ये कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है ये क्या करती है, जो सूर्य से किरणें आ रही हैं, जो कि सूर्य से जो विकिरण आ रही हैं उनको आने तो देती है पर उनकी पार्थिव विकिरण को वापस जाने नहीं देती है, जिस वजह से पृथ्वी का तापमान बढ़ता जा रहा है, ठीक है। इसे ही ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं, इसलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, कार्बन डाइऑक्साइड। आपको बताना है वायुमंडल में जिस ओजोन छिद्र का पता लगाया गया है वह कहाँ स्थित है, ठीक है। तो आपके ऑप्शन है आर्कटिक महासागर के ऊपर, अंटार्कटिका के ऊपर या भारत के ऊपर या अलास्का के ऊपर। देखिए ओजोन छिद्र में एक पता, छिद्र का पता लगाया, मतलब वहाँ की जो हमारी ओजोन परत है वो हल्की हो गई, इसलिए उसे ओजोन छिद्र का नाम दिया गया है। और वो आपका पाया जाता है अंटार्कटिका के ऊपर, यानी कि सेकंड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, अंटार्कटिका के ऊपर, ठीक है। और ओजोन परत को मतलब कौन क्षरण कर रहा है, कौन ओजोन परत को हानि पहुंचाए, तो आपकी जो सी एफ सी गैस है, सी एफ सी गैस है यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये ओजोन, ओजोन परत को, ठीक है, क्या हानि पहुंचा रही है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पौधे से कुनैन नामक दवा प्राप्त होती है? आपको बताना है जो कुनैन दवा है वो किस पौधे से प्राप्त होती है, मनी प्लांट से, सिनकोना प्लांट से या यूकेलिप्टस से या अंकोनाइट प्लांट से। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सिनकोना प्लांट से, जो आपकी कुनैन दवा बनाई जाती है जो कि मलेरिया रोग के उपचार के लिए बनाई गई है, मलेरिया में यूज़ की जाती है, मलेरिया के दवा बनाने में यूज़ की जाती है, वो आपकी सिनको, सिनकोना प्लांट से बनाई जाती है और सिनकोना प्लांट की छाल से बनाई जाती है। याद रखें, अगर पूछे सिनको किस चीज़ से बनाई जाती है तो सिनकोना प्लांट के छाल से बनाई जाती है, ठीक है।
तो ये आपके पर्यावरण के कुछ क्वेश्चन थे, आपको कैसे लगे आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।